परिचए स्मिधा अपने दोस्तों के साथ खेलते समय एक चमकीले लाल रंग का पंक देखती है, वो उसे उठा लेती है और अपनी जेब में रख लेती है, कुछ देर बाद वो एक सुन्दर नीले रंग के कंचे को जमीन पर पड़ा हुआ देखती है, वो उसे भी उठा लेती है और अपनी दूसरी जेब में रख लेती है, वो महसूस करती है कि कंचा पंक से अधिक भारी है, बच्चो इस अध्याय में आप भार के बारे में और अधिक जानेंगे, आओ सीखें, अधिक तथा कम भार वाली वस्तुओं को बताना, दो वस्तुओं के भारों में तुलना करने के लिए तराजू का प्रेयोग करना, भार को समझना, आओ, हम एक उधारन की सहयता से भार की परिकल्पना को समझते हैं, एक पंक को उठाते हैं क्या इसे उठाना आसान कारे नहीं है? हाँ, ये आसान है, क्योंकि पंक हलका होता है अब एक इंट को उठाते हैं, क्या आपको ये कारे कठिन लग रहा है? जी हाँ, ऐसा इसलिए है क्योंकि इंट भारी होती है भारों की तुल्ना करना एक भारी वस्थू, एक हलकी वस्थू की तुल्ना में अधिक भारी होती है अव, हम इसे एक उधारन की सहयता से समझते हैं एक तरफ एक पानी से भरा हुआ ग्लास लेते हैं और वहीं दूसरी तरफ एक पानी से भरा हुआ मख लेते हैं क्या लगता है कि किसे उठाना अधिक आसान है? जी हाँ, बिल्कुल सही, पानी से भरा हुआ गिलास ही उठाना अधिक आसान है, क्यूंकि ये पानी से भरे मक से अधिक हलका है. इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जिन वस्तूओं को आसानी से उठाया जाता है, वे कठनाई से उठाई जाने वाली वस्तूओं की अपेक्षा अधिक हलकी होती हैं. आओ खेलें, वाक के पूरा करने के लिए सही विकल्प को उठा कर रिक्तिस्थानों की पूर्ती करें. तराजू की सहायता से तुलना करना. इस चित्र को देखें, आपने इस वस्तूओं को कहां देखा है? जी हाँ, दुकान में. ये तराजू कहलाता है, ये भार मापने के लिए प्रयोग किया जाता है. एक सेब बेचने वाला दुकानदार, तराजू के एक पलडे में सेब तथा दूसरे पलडे में भार रखकर सेब का भार मापता है. तराजू का प्रयोग भारों की तुलना करने में भी किया जाता है. आओ देखते हैं कि कैसे? तराजू के एक पलडे में खीरा तथा दूसरे पलडे में तर्बूज रखते हैं तर्बूज वाला पलड़ा नीचे जुख जाता है इसकार्थ है कि तर्बूज खीरे से अधिक भारी है हमने क्या चरचा की? कुछ वस्तुएं भारी होती हैं जबकि कुछ अन्ने वस्तुएं हलकी होती हैं हलकी वस्तुएं भारी वस्तुओं के तुल्ला में अधिक आसानी से उठाई जाती हैं हम दो वस्तुओं के भारों की तुल्ला करने के लिए तराजू का प्रयोग कर सकते हैं